पर यह जो अभी 23 लोगों पर कारवाई हुई है क्या है पूरा मामला इसमें मामला इस पकार है कि एक परिवाद चेत्री प्रवंदा का लीगाड मौत्यों को प्रेशित की गई उसके संबंद में एटा डेपोस से संबंदित जो आख्या देनी जानी थी उसके तहित 23 परचालकों के मार्ग बदन दिये गए हैं और उनको उन बस से ठा डिया गया है जो पूरु में उन बससे चलते थे अच्छा अब इंज पर कारवाई भी कुछ कल जो है इस लोगों ने कारवाई को लेकर हरताल भी कर दिया था कुछ ऐखना नहीं कह सकते इसको लेकिन यह है किनोंने ड्यूटी पर कम लोगों परस्यत हुए है और किसे काड़ से कल 10-15 के बीच में बसे जो है तब आवे जाने से प्रभावश भी जाएगा आज की क्या इस्तिती ठीक है साथ में ऐसे 23 परचालक जो है उनमें से कुछ ऐसे परचालक भी है जिनका लोट कर्टर अच्छा है और जो कि सायदेव श्रड़ी में नहीं आते हैं कि परवाद करता उन्हें परवादी में बिना किसी जानकारी करके इस प्रगारगी परवाद किये जिस्तिती